खाना, रहने का घर, पहनने के कपड़े और शिक्षा के बाद मानो internet ही हमारी बेसिक नीड बन चुका है। जी नहीं, टिकटॉक और Facebook के अलावा भी काफ़ी ज़रूरी चीज़ों में internet लगता है। लेकिन क्या आपने सोचा है ये internet काम कैसे करता है? गेस कीजिए, सैटेलाइट से? आ, थोड़ा बहुत। दरअसल जितना internet यूज़ होता है उसमें से शायद वन परसेंट ही सिर्फ सैटेलाइट का यूज़ किया जाता है, बाकी 99 परसेंट internet केबल के द्वारा घूमता है। पूरी दुनिया में मानो एक नेट सा, एक जाल सा बिछा दिया गया है जिसमें से एक यूज़र से लेकर दूसरी यूज़र तक इंफॉर्मेशन पहुंचता है। लेकिन आप सोच रहे होंगे, बरखुदार मेरे मोबाइल में केबल कहाँ है? अरे ये वीडियो नाइन्टीज़ का तो नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपका मोबाइल तार से नहीं जुड़ा हुआ है, लेकिन आपका मोबाइल में internet पहुंचाता है जो टावर, वो टावर तार से या फिर केबल से जुड़ा हुआ है। आप अगर किसी ऐसी इलाके में जाए जो जगह मोबाइल टावर से काफ़ी दूर है तो वहाँ पर internet स्लो हो जाता है। लेकिन एक कंट्री से दूसरी कंट्री में केबल कहाँ से जाता होगा? वो जाता है समुंदर के नीचे से। जी हाँ दोस्तों, वो लाखों किलोमीटर केबल बिछा जाता है और उन केबल का नाम है optical fiber cable या फिर submarine cables. उन केबल के द्वारा एक कंट्री से दूसरी कंट्री को कनेक्ट किया जाता है। सोचिए, यहाँ पर अगर कोई टिकटॉक पे अपना वीडियो अपलोड करता है और अगर अमेरिका में कोई बैठ के उसके ऊपर रिएक्शन देता है तो वो वीडियो केबल के द्वारा अमेरिका पहुंचता है। लेकिन ये इस तरह डांस कैसे कर लेता है? अब ये जो submarine cables के द्वारा हम दूसरी कंट्री के साथ कनेक्टेड हो रहे हैं, इसे बिछाया है Tata Communication ने। जी हाँ दोस्तों, टाटा ने करीब सात लाख किलोमीटर तक अंडर वाटर submarine cables बिछाया है, इसलिए टाटा बन चुका है टीयर वन कंपनी। दरअसल internet हमारे पास कई लेवल की कंपनी के द्वारा पहुंचता है। पहले टीयर वन कंपनी जो केबल को अंडर वाटर बिछाता है, जैसे Tata Communication यहाँ पर है। दूसरा है टीयर टू कंपनी, जैसे Airtel, Vodafone, बीएसएनएल जैसे कंपनियां जो देश के अंदर शहरों में अपना केबल को बिछाता है और लोगों के पास internet को पहुंचाता है। और तीसरा है टीयर थ्री कंपनी, जो कंपनियां अपनी लोकल में internet को सप्लाई करता है, जैसे एशिया केबल हो गया, जो कंपनियां टीयर टू कंपनी से कनेक्शन लेकर अपने लोकल एरिया में internet को डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो पूरी चीज़ को डिटेल्स में समझने के लिए हम चलते हैं submarine cable map dot com के मैप में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे केबल अंडर वाटर एक देश से दूसरी देश में गया है। हर कंट्री में कुछ ऐसे लैंडिंग पॉइंट्स होते हैं जहाँ पर केबल जाके कनेक्ट हुआ है। जैसे यहाँ पर आप देख सकेंगे इंडिया में मुंबई, कोचिन, चेन्नई जैसी जगहों में submarine cable आके कनेक्ट हुआ है। पूरा देश में से जो डाटा है वो इन्हीं जगहों में से बाहर जाता है और अगर हमको बाहर की किसी कंट्री से कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो भी इन्हीं अंडर वाटर केबल में से हम तक पहुंचता है। तो इन अंडर वाटर केबल को बिछा दिया है टीआर वन कंपनी ने। उन्होंने एक बार इन केबल को बिछा दिया है, अब वो लोग इन केबल का मेंटेनेंस करते हैं। और ये जो optical fiber cable है इसमें आपके बाल के जितना पतला वायर है, जिनमें से 100 से 150 जीबीपीएस की स्पीड में डाटा पासिंग होता है। आप सोच रहे होंगे कि अगर कभी केबल टूट जाए या फिर शार्क जैसी कोई मछली आके उसे तोड़ दे तो क्या internet बंद हो जाएगा? जी हाँ दोस्तों, इसलिए टीआर वन कंपनियाँ एक नहीं कई केबल बिछा रखे हैं ताकि अगर कभी ऐसी प्रॉब्लम आए तो वो दूसरी केबल के द्वारा इसे मैनेज कर पाए। और कभी अगर ऐसा हुआ कि मुंबई की लैंडिंग पॉइंट से कोई डाटा पासिंग नहीं हो रहा है तो उसे कोचिन या फिर चेन्नई लैंडिंग पॉइंट से दूसरी रूट के ज़रिए हम तक internet पहुंच ही जाएगा। अब टीयर वन कंपनी से टीयर टू कंपनियां internet को पर जीबी के रेट पे खरीद के उसे अपने केबल के द्वारा पहले स्टेट में और फिर स्टेट से शहर में पहुंचा देते हैं और वहां पर टीयर थ्री कंपनियां टीयर टू कंपनी से internet को खरीद के हम तक पहुंचा देते हैं। अब Reliance JIO ने यहाँ पर बिल्कुल अलग ही सिस्टम अपनाया है। Reliance JIO ने खुद ही अपनी optical fiber cable को एशिया, अफ्रीका और यूरोप तक फैला दिया है और खुद ही पाँच साल तक पूरे देश में अपनी केबल को फैलाया है, जिससे हमारे घर घर तक उसने internet को पहुंचा पाया है। अब पहले तो उसे एक बहुत ही बड़ी अमाउंट का इन्वेस्टमेंट करना पड़ा है, लेकिन इसके बाद उसे किसी और कंपनी को internet के लिए चार्जेस नहीं देना पड़ता है। इसलिए जियो इतनी कम दाम में internet दे पाता है या फिर काफ़ी टाइम तक फ्री में internet दे पाया है। अब सोचिए अगर किसी को देश के अंदर ही internet के द्वारा कोई डाटा ट्रांसफ़र करना है तो क्या होगा? तो कोई चाहे तो केबल के ज़रिए प्रॉक्सी यूज़ करके दूसरी कंट्री से घूमकर इंडिया में कोई डाटा ट्रांसफ़र कर सकता है। उसमें बहुत सारी रूट का यूज़ करना पड़ेगा, इसलिए टाइम लग सकता है या फिर नेटवर्क स्लो भी हो सकता है। इसलिए देश के अंदर ही internet को यूज़ करने के लिए एक एजेंसी बनाया गया है जिसे निक्सी कहा जाता है, national internet exchange of India, जिससे आपको बाहर से घूम के internet को यूज़ करना नहीं पड़ेगा, वो देश के अंदर ही इंटरनल यूज़ के लिए है। इससे क्या होगा कि इससे स्पीड ज़्यादा मिलेगा और नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी ये अच्छा है।
क्योंकि आप सोचिए, अगर आधार जैसे कोई गवर्नमेंट वेबसाइट की इंफॉर्मेशन अगर आप देश की बाहर की कोई रूट के ज़रिए लेते हैं तो हो सकता है कि जो बाहर की internet सर्वर के यूज़र है वो जान ले कि क्या इंफॉर्मेशन लिया जा रहा है। इस तरह से निक्सी इंडिया के इंटरनल internet को कंट्रोल करता है। तो इस तरह से केबल के ज़रिए 99% internet यूज़ होता है दुनिया भर में, और जो 1% के करीब internet सैटेलाइट के ज़रिए यूज़ होता है, फ्यूचर में उसे बढ़ाने की कोशिश किया जा रहा है, क्योंकि कई ऐसी जगहें हैं जहां पर केबल ले जाना संभव नहीं है, इसलिए उन जगहों पर आज भी internet नहीं पहुंच पाया है। इसलिए उन जगहों पर internet पहुंचाने के लिए सैटेलाइट का इस्तेमाल किया जा सकता है। ग्रेट साइंटिस्ट इलोन मस्क भी इसके ऊपर काम कर रहे हैं। उनका प्लान है कि पूरी दुनिया को ही सैटेलाइट से घेर देंगे, जिससे सैटेलाइट के ज़रिए ही हम तक internet पहुंचाया जा सकेगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you for watching. Good bye.